जैहिन सांथियों मैं हरपाल ठाकूर आस्टा सीहोर से मद्दप्रदेश के मुख्रमात्री सिवराई सिंग जी चोहान के ग्रह जिले से सांथियों सांथियों आप सब लोग जैसा देख रहे हैं पेपर में न्यूज में इनमें सब में पढ़ रहे होंगे कि पिछले 6-7 दिन से आस्टा के कुछ ग्रामिन युवा और ग्रामिन लोग एक सड़क की बनाने की मांग को लेकर के धरने पर बेठे हैं कौन सी सड़क? खाचरोट से सिद्धिगंज होते वे धुराडा जाने वाली सड़क आज 7 दिन उन लोगों को धरने पर बेठे हो रहे होगे इसके बावजुद भी उक्त सड़क में काम चालू नहीं हुआ सांथियों सिद्धिगंज खाचरोट की सड़क इसलिए महत्पूर्ण है कि वो 40-50 गाउं को तो आपस में कनेक्ट करती ही करती है खाचरोट, बापचा, नोंगाउं, सिद्धिगं, धुराडा, नीलबाड, पगारिया हाट, रामपूरा से लेकि इनको सबको तो आपस में कनेक्ट करती ही करती है पर इससे ज़्यादा और भी इसका महत्पूर्ण यसलिए है कि इस पूरे छेतर से और खाते गाउं कन्नोच से जो लोग हाट पिपलिया जाना चाहते हैं उनको भी यह सड़क कनेक्ट करती है और यह सड़क पिछले पंदरा सालों में जब भाजपा का सासन था तब से बहत खराब है साथियों मैं 4-5 दिन से सोच रहा था कि इस पे बात की जाए पर मैं नहीं चाहता था कि इस मुद्दे का राजनिती करण हो और इसलिए हमने यह सोचा कि भारती जनता पार्टी के लोग ये ग्रामिन जो लोग इस मांग को लेकर के बेठे हैं इनको गंभीरता से लेते हुए निस्चित तोड़ से सड़क का निर्मान कारी चालू कराएंगे और सबसे बड़ी बात ये है कि मुझे ये उम्मीद थी कि पिछले 15 साल सीवराई सिंग चोहान का और भाजपा का सरकार रही तब पिया आपने इस सड़क का सेंक्षन नहीं किया एक साल के लिए बीच में कमलनाजी की सरकार बनी और हमारे पूरु सांसर सज्जन ओनवा प्यड़ी मंत्री बनी उनने एक साल में इस सड़क को MPRDC में भेज करके 60 करोड का इसका सैंक्षन कराया और टेंडर प्रक्रिया सुरू करायी इस बीच में सरकार गिर गई आपने सरकार चुरा ली ठीक है कोई बात नहीं पर उसके बाद पूरा 16 महीने हो गए और यहां तक की भाजपा के विधायक रगनाज सिंग जी मालवी जिलादेख्ष रवीब मालवी और कलेक्टर ने इसका भूमी पूजन भी 6 महीने पहले कर दिया भूमी पूजन कब होता है सांतियों जब सारी फार्मल्टीज हो जाती है वो अलग बात है कि उसका फाइनेंसर कलोजर नहीं हुआ और ठेकेदार उसमें काम नहीं लगा रहा पर इसके साथ ही हमें ये उम्मीद थी कि मर्द प्रदेश के सम्मानित मुख्यमंत्री जी कि दो दिन पेले सीहोर में पहली बार हमने तो देखा कि प्रइबेट किसी होटल के अंदर केविनेट की बैठेट की बैठेट करने आये थे हमें इसा लगता था कि सीहोर जीलापरसासन और विधायक जी और ये सब लोग मिलके म्द प्रदेश के मुख्यमंत्री का इस समस्य पर ध्यान दिलाएंगे और इस सड़क का निर्मान कारिय तद्काल चारू कराएंगे पर ऐसा नहीं हुआ साथियो मत्यप्रदेश के मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चौहान ने सीहोर में केमनेट के बैठक करने के भावजूद कोई सोगात सीहोर जिले को नहीं दी और यहां मद्दप्रदेश की सड़के अमेरिका से अच्छी सड़के तो क्या अमेरिका से अच्छी सड़के अगर मद्दप्रदेश की है तो फिर यह ग्रामेंड लोग धरने पर क्यों बैठे आपके जिले में काम क्यों नहीं लग रहा है आप उस सड़क को बनाने का काम क्यों नही होता है तो इसका मतलब यह हुआ कि आप सिर्प जूट बोलते हो और जूट की दुख दुकान आप चलाते हो अमेरिका से अच्छी सड़के अगर आपकी है तो फिर यह सड़क आप क्यों सुरू नहीं करा रहा है मेरा आप से निवेदन है कि इस सड़क को आप तत्काल सुरू कराईए और उन ग्रामिनों को धर्ना समाप्त करने के और आगे बढ़ाईए मेरा तो जिम्मेदार इस सेत्र के विधायक रुगनात मालवी जी से भी निवेदन है कि मालवी जी वो सड़क कब सेंक्शन हुई उसका पैसा सज्जन वरमाजी ने सेंक्शन कराया उसको आज अगर सड़क बनेगी तो उसका क्रेडिट आपको मिलेगा और आपके मुख्यमंत्री को मिलेगा कमलनाज जी और सज्जन वरमाजी को उसका क्रेडिट नहीं चाहिए पर आप इस तरह से इस बात को आगे बढ़ाईए कि ये काम तकाल सुरू हो आप अपना समय नकारात नकामी है कि दो लोग, चार लोग, छे लोग, अगर एक भी व्यक्ति को धरने पर बेठना पड़ जाए तो वो सरकार की नकामी होती है और आपके भूमी पूजन की नकामी है इसलिए आप मुख्यमंत्री के पास जाईए और उनसे कहिए कि ये आपका ग्रह जिला है और यह आप तदकाल नहीं लगाएंगे तो आप जूटे साबित होगे कि छे महीने पेले जब आपने भूमी पूजन कर दिया तो इसका काम क्यों नहीं लगा मुझे उम्मीद है कि सीहोर जिले के जिम्मेदार कलेक्टर, विधायक जी और भाजपा के सारे नेता, मद्द सिवराई सिंग जी चोहान से ये कहेंगे कि जब हम एक तरफ तो कहते हैं कि अमेरिका से अच्छी सड़के और आपी के ग्रह जिले में सिद्धिगण से दुरणा मारगे की ये हालत है पिछले 15 साल से और उसका सैंसन पिछले कॉंग्रस की सरकार में हो गया और इसके बाद अब ही काम चालू नहीं हो रहा है ये बड़ी सर्म की बात है इस पर आप